Hello दोस्तों, मेरा नाम है चेतन और आप सभी का स्वागत है हमारे channel chetan Narrates पर। और आज हम the dungeon Smuggler के एपिसोड नंबर 13 को नरेट करेंगे। तो अगर तुम्हें ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आ जाती है तो वीडियो को एक लाइक कर देना। तो चलो अभी जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं कि योमिन जारियों को उसका रिजल्ट देती है, जिसे देखकर सायरोम बड़ा खुश हुई थी, पर जारियों उतना खुश नहीं हुआ था क्योंकि उसे इनके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं पता है। उसके बाद हमें बताया जाता है कि एक फर्स्ट क्लास एडवेंचरर बनने के लिए एटलीस्ट एक बी रैंक एबिलिटी चाहिए होती है। बी यानी सुपर ह्यूमन, सी यानी एक्सीलेंट, डी यानी एवरेज एंड ई यानी वीक। पर हर किसी को ही अपने स्टेट्स को बैलेंस करना पड़ता है, जैसे कि स्टेमिना एंड एजिलिटी। अगर किसी के पास हाई एजिलिटी यानी फुर्ती है, पर अगर उसके पास स्टेमिना लो होगा तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। वैसे ही अगर किसी के पास हाई स्ट्रेंथ है और उसके पास एजिलिटी लो है, तभी वो अपने रियल पोटेंशियल को दिखा नहीं सकता है। सायरोम बताती है कि आम लोगों का भी कुछ स्टेट सी और उसके एबव होता है, पर चीज़ें तब बदल जाती है अगर इसे दो से ज़्यादा रैंक के साथ हुए। स्ट्रेंथ, स्टेमिना एंड एजिलिटी, अगर एक इंसान के पास ये तीन सी रैंक के हैं तो वह टॉप के दस हज़ार में माना जाता है और वह कॉम्बाटेंट रोल को ले सकते हैं। अगर यही तीन बी रैंक की होती है तो उसे पाँच सौ में माना जाता है और इस रैंक के साथ वह बेस्ट एडवेंचरर्स के बीच आ जाएगा। पर सायरोम सोच रही थी कि जारियों का स्ट्रेंथ बी और बाकी दो ए हैं, वो बस बैलेंस नहीं, उसके रॉ स्टेट्स भी बिल्कुल इंसेन है। फर्स्ट ईयर का डंजन डिपार्टमेंट में भी वो उस मॉन्स्टर के लेवल का होगा। पर अभी तक ये मॉन्स्टर कौन है जिसका बारे में सायरोम बता रही है उसके बारे में कुछ बताया नहीं गया है। सायरोम उसे देखकर सोच रही होती है कि आखिर वो क्या सोच रहा है। योमिन फिर कहती है कि क्या मैं तुम्हें कुछ इंटरेस्टिंग कहूँ, तुमने अभी जिनसे फाइट करी है उनकी एक भी रैंक ए से ज़्यादा नहीं है। तुमने अभी जिनसे फाइट करी है उनकी एक भी रैंक ए नहीं है। स्टेट्स बस इनर टैलेंट की होती है, पर ये किसी के भी करंट स्किल को रिप्रेजेंट नहीं करती। अगर उसके पास बेस्ट स्टेट होगा पर वो ट्रेनिंग नहीं करेगा तो एक ए एंड डी के बीच में कोई भी डिफरेंस नहीं रहेगा। पर यह बस एक चीज़ नहीं है जिसके बारे में जारियों को चिंता करनी चाहिए, जिन चीज़ों को मेज़र किया नहीं जा सकता है, जैसे कि वो जिन स्किल्स का यूज़ करता है वो उसे सूट करती भी या नहीं, उसके बैटल एक्सपीरियंस, उसके बैटल सेंस, इन सबको कभी मेज़र किया नहीं जा सकता। योमिन फिर सायरोम को देखते हुए कहती है कि उसने ऐसे एडवेंचर्स को भी देखा है जिनके पास ये सब ना होने के बाद भी उन्होंने इस सब को ओवरकम किया है उनके प्योर डिटर्मिनेशन के साथ। ये सुनकर सायरोम शर्मा रही थी। जारियोंग फिर कहता है कि इस सब के लिए शुक्रिया, ऐसा नहीं है कि मैं डिसअपॉइंट हूँ या फिर दुखी हूँ, मुझे बस अभी तक इन चीज़ों की सही अंडरस्टैंडिंग नहीं हुई है, पर कोई है जिसे कि मैं जानता हूँ और उसके हिसाब से मुझे अभी और भी बहुत दूर जाना है।
योमिन कहती है कि सच में वो शायद कोई फेमस होगा। तो जारियों कहता है कि वेल शायद ये है। सायरोम फिर कहती है कि आज का काम हो गया है, अब वो फिर से अगले वीकेंड में मिलेंगे। और वो ये योमिन को कहकर जा रही थी। तो योमिन कहती है कि क्या वो अभी वापस जा रही है? अगर वो यहाँ पर आई है तो वो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में क्यों नहीं जाती? पर सायरोम कहती है कि प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में योमिन जैसी कोई नहीं है और उसके अंकल जैक भी उसे जाने के लिए अप्रूवल नहीं देंगे। तो योमिन बताती है कि उसके अंकल यानी चीफ ने ऑलरेडी अप्रूवल दे दी है। उन्होंने जाने से पहले इसके बारे में योमिन को बताकर गए हैं। उन्होंने कहा था कि जब वह उठ जाए उसे इक्विपमेंट प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में लेकर जाना और उन्हें बताना कि यह लड़का मेरा गेस्ट है और उन लोगों को ये भी बताना कि उसके लिए एक वेपन बनाए जो उस लड़के को सूट करेगा और उन्हें पैसों की चिंता करने को मना करना। और ये बात सायरोम के लिए एक शौक थी क्योंकि उसने ऐसा कुछ एक्सपेक्ट नहीं किया था। इक्विपमेंट हर एडवेंचर का सपना होता है कि उसके पास हाई क्वालिटी का वेपन एंड आर्मर हो। अगर एक एडवेंचर एक्सट्रीमली टैलेंटेड क्यों ना हो, अगर उसका वेपन एक एवरेज होगा तो वेपन उसी के ही ओनर के पावर को सह नहीं पाएगा और टूट जाएगा। इसलिए जब एक एडवेंचर का स्किल इंक्रीज होता रहता है, उन्हें अपने वेपन के क्वालिटी को भी इम्प्रूव करना पड़ता है ताकि वो अपने पावर को पूरे अच्छे से यूज़ कर पाए। ये सब सुनने के बाद जारियों कहता है, वेल शायद मैं समझ गया और मुझे शुक्रगुजार होना चाहिए कि मुझे फ्री में मिल रहा है, पर क्या मुझे अभी सच में इसकी कोई ज़रूरत है? तो सायरोम कहती है कि तुम्हें क्या कह रहे हो, ऑफकोर्स तुम्हें चाहिए। तो जारियों कहता है कि वॉरियर हाई एक स्कूल ही तो है, तो क्या हमें वॉरियर हाई से कोई यूजेबल वेपन नहीं दिए जाएंगे? दोनों सुनकर हैरान हुए थे और फिर सायरोम कहती है कि अच्छा तो वो वॉरियर हाई को ज्वाइन करने के बारे में सोच रहा है। अगर हम दूसरे एडवेंचर स्कूल के बात करें तो उनकी बात अलग है। स्टूडेंट को बस एक प्लेइंग फील्ड देने के लिए भी हर स्कूल अलग अलग रेस्ट्रिक्शन लगाती है इक्विपमेंट्स के ऊपर, जिनको कि उसके अंदर यूज़ किया जा सकता है। तो जारियोंग पूछता है कि क्या वॉरियर हाई में भी ऐसा कुछ नहीं है? क्या उनके पास सबसे ज़्यादा फंड्स होने नहीं चाहिए? तो योमिन कहती है कि ऐसा नहीं है कि हमारे पास एनफ फंड्स नहीं है, हमारा स्कूल बस डिफरेंट आइडियाज़ पर बना है। और वो ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि वो भी वॉरियर हाई के ग्रेजुएट है। योमिन आगे बताती है कि टैलेंट्स एंड एबिलिटीज़ के बीच में डिफरेंस होना ही चाहिए और एक अच्छा इक्विपमेंट लेना भी खुद ही में ही एक एबिलिटी होती है, इसलिए स्टूडेंट्स को खुद ही का वेपन खुद ही स्कूल लेकर आना पड़ता है। जारियोंग पूछता है कि अगर ऐसी बात है तो क्या ये सिस्टम वेल्दी फैमिलीज को फेवर नहीं कर रही? क्या तुम कहना चाह रही हो कि रिच होना एक एबिलिटी है? योमिन कहती है कि वेल तुम पूरी बात गलत नहीं कह रहे, पर ऐसा भी पॉसिबल है कि जिन स्टूडेंट के पास ज़्यादा पैसा नहीं है वो भी अच्छे से अच्छा इक्विपमेंट पा सकते हैं। अगर कोई वॉरियर हाई में एडमिशन पाने में कामयाब रहता है तो वह पहले से एक फर्स्ट क्लास एडवेंचरर होता है। इसका मतलब उनके पास पोटेंशियल स्टार होने का मौका होता है, तो उस जगह पर लोग उनके ऊपर इन्वेस्ट करते हैं। क्योंकि एक बार उसने वॉरियर हाई को ज्वाइन कर लिया, बहुत से कंपनी जिनके पास एनफ फंड्स है वो उनमें इंटरेस्ट लेना शुरू करते हैं। वो काफ़ी इंटरेस्टेड होते हैं एक पोटेंशियल मॉडलिंग गिग में और ग्रेजुएट होने के बाद उनके अर्निंग्स में से एक परसेंटेज लेने में।
उनके पास फंड्स देने के बदले बहुत सारे एक्सचेंज ऑफर्स भी होते हैं। योमिन फिर बड़े प्राउडली कहती है कि उसे जिनसियंग ग्रुप से स्कॉलरशिप मिली थी और उसे एक गारंटेड जॉब भी दी गई थी एज ए रिसर्चर, जो कि अब वो यहाँ पर कर रही है। आगे योमिन कहती है कि वहाँ पर बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ होती है खुद को दूसरे स्टूडेंट्स के बीच में प्रूव करने के लिए, पर ये सब कुछ करने के लिए उसे पहले टेस्ट को पास करना होगा और ये transfer exam normal entrance exam से ज़्यादा हार्ड होता है। और जारियोंग इसलिए ट्रांसफ़र एग्ज़ाम दे रहा है क्योंकि वो अभी एक ह्यूमैनिटी स्कूल में है जहाँ से वो खुद को यहाँ पर ट्रांसफ़र करने की सोच रहा है। तो अब उसे इस एग्ज़ाम के लिए जितना हो सके उतनी तैयारी करनी होगी, जिसमें उसे एक न्यू वेपन को भी ऑब्टेन करना होगा। इसलिए चीफ ने उसके मदद करने का डिसाइड किया है। और अब जबकि योमी ने पूरी डिटेल्स बता दी है, उसे अभी अंडरग्राउंड रिफाइनरी में जाना होगा। और फिर वह स्कूल को ज्वाइन करने के लिए जारियों को गुड लक कहती है। फिर जब जारियों सायरोम के साथ जा रहा होता है, जारियों कहता है कि यह और भी बदतर हो सकता था। तो सायरोम पूछते हैं कि वो किसके बारे में बात कर रहा है। तो जारियों कहता है कि वो तो ऐसे बात करी जैसे कि उसे पता ही नहीं था कि उसके अंकल उसके मदद करेंगे। आगे वो कहता है कि वो जितना ट्रांसफ़र टेस्ट के बारे में सुन रहा है उसे उतना ही लग रहा है कि लोग सब कुछ कर रहे हैं इसको पास करने के लिए। तो सायरोम कहती है कि हाँ यह बात सच है और इसलिए ही वो खुद के पैसे खर्च कर रही है उसके ऊपर ताकि वो एडमिशन ले पाए। और ये सुनकर जारियों एक क्यूट सा एक्सप्रेशन देता है, पर यह देखकर सायरोम कहती है कि उसे बड़ा गुस्सा आ रहा है। आगे सायरोम कहती है कि फ़र्क नहीं पड़ता कि किसके पास कितने पैसे हैं, ज़रूरी चीज़ ये है कि कौन उसके इक्विपमेंट्स को क्रिएट करता है। और जिनसियंग ग्रुप के प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को दुनिया में बेस्ट कंसीडर किया जाता है। उसके बाद दोनों अंडरग्राउंड ब्लैकस्मिथ फैसिलिटी में एंटर करते हैं, जिसे कि पहले बॉलिंग एबेस डंजन के नाम से जाना जाता था। सायरोम कहती है कि ये जगह कोई ऐसे जगह नहीं है जहां पर बस पैसे देकर इक्विपमेंट बनाने को कहा जा सकता है। तभी जारियोंग नोटिस करता है कि उसके पीछे एक बहुत ही बड़ा मॉन्स्टर खड़ा हुआ है और वह मॉन्स्टर कह रहा होता है कि जैक की हिम्मत कैसे हुई मुझे वीकेंड में उठाने की, और वह खुद भी यहाँ पर नहीं आया है। पर जारियोंग मॉन्स्टर को देखकर पूरा अलर्ट हो गया था। पर सायरोम उसे बताती है कि मॉन्स्टर प्रोडक्शन डिपार्टमेंट का टीम लीडर है। यह सुनकर मॉन्स्टर कहता है कि वो गलत नहीं है, इंसानों के नज़र में वो एक मॉन्स्टर और प्रोडक्शन डिपार्टमेंट का टीम लीडर है। इस मॉन्स्टर का नाम है थंडर हैमर आर्गस और इनकी स्पीसीज है एल्डर टाइटन। आर्गस फिर पूछता है कि क्या जैक जिसके बात कर रहा था वो यही लड़का है? तो सायरोम कहती है कि उन्होंने बैटल फुटेज और डेटा पहले ही भेज दिया था। तो आर्गस कहता है कि डेटा या फिर फुटेज ये सब कुछ इंसानों के लिए होता है, उसे इस सब से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ये चीज़ें उसका सबॉर्डिनेट्स देखा करते हैं, पर आज वो यहाँ पर काम पर नहीं आए हैं। पर आर्गस ये भी कहता है कि उसे इन चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, जबकि जैक ने उसे ये करने को कहा है वो ये कर देगा। और वह जारियों को उसके पास जो वेपन है उससे उसे हंट करने को कहता है, क्योंकि आर्गस को ह्यूमंस का तो नहीं पता है, पर अगर कोई उसके ब्लड, स्वेट एंड टीयर्स के वर्दी नहीं होगा तो वह उनके लिए वेपन नहीं बनाता। और वो ये भी कहता है कि उसे जारियों दूसरे यंग लड़कों से बहुत ही अलग लग रहा है।
उसकी आंखें हंट करने को पूरी तैयार है और उसी के साथ वो चौकन्ना भी बहुत ज़्यादा हो गया है, इसीलिए ही वो चाहता है कि जारियोंग उसे पिट कर दिखाए। इससे सायरोम तो पूरी नर्वस हो गई थी, पर जारियोंग आगे बढ़ता है हमला करने को और वो डायरेक्ट नीडल अटैक करता है, पर ये कोई काम नहीं देता। और आर्गस पूछता है कि आखिर ये हमला तुमने करना कहाँ से सीखा है। और ये एपिसोड यहाँ पर ही ख़त्म हो जाती है।